व्हाट्सअप गाइस, आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है जिसमें हम देखेंगे कि Chandrayaan 3 और INDIA के बारे में क्या बोल रही है दुनिया, what other countries think about India. तो पाकिस्तान की तो होगी इसमें, लेकिन बाकी कंट्रीज से क्या प्रतिक्रिया आई है, तो वीडियो होगी काफी इंटरेस्टिंग। वीडियो कर दें लाइक, चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब। Original video का लिंक है डिस्क्रिप्शन में। 1 2 3 गो।
हेलो भाई लोग, मैं हूँ factbhai.
लात जो है वो INDIA के जो लात है ना उससे ऊंची उठती है, तो इसमें क्या कमाल है, वो चांद पे चले गए।
ठीक है।
ना सिर्फ ये, पर ऐसे कई पाकिस्तानी हैं जो Chandrayaan 3 के चांद पे जाने से हैरान परेशान हो गए। और परेशानी में russia भी है जो कुछ दिनों पहले INDIA से मुकाबला करने निकला था। अब इस परेशानी में उसने क्या कहा वो तो factbhai आपको बताएगा ही, मगर उससे पहले बात करते हैं uk के दोगलेपन की, जिसने Chandrayaan 3 के लैंड होते ही अपने दिए हुए पैसे वापस मांग लिए। तो क्या Chandrayaan 3 इनकी बदौलत चांद पे पहुंचा? चलिए जानते हैं। 2019 से 2023 isro की 3 साल 7 महीने तक लगातार मेहनत और 140 करोड़ भारतीयों की उम्मीद लेकर Chandrayaan 3 आखिर चांद के साउथ पोल पर पहुंच ही गया। लेकिन इसे लेकर जितना हम हिंदुस्तानी खुश हैं, वैसी नाराजगी हमारे हमसाए मुल्क यानी पाकिस्तान पर छाई हुई है। और ये नाराजगी एक भाई साहब के कहने पे साफ जाहिर होती है, जिन्होंने ये कह डाला कि भारत के चांद पर जाने से कुछ नहीं होने वाला, इससे उनके लोग थोड़ी ना गए।
Chandrayaan अगर साउथ पोल पे गया है उधर चांद के ऊपर, तो वहां के लोग तो नहीं चले गए।
इतना ही नहीं, ये भाई साहब तो सीधा चांद से हटके धरती पे आ गए और कहा कि INDIA के moon mission से कोई फायदा नहीं होगा और ना महंगाई खत्म होने वाली है
और शायद उनकी जिंदगी में कोई तब्दीली भी नहीं आने वाली, कोई महंगाई में फर्क नहीं पड़ना।
तू पागल है क्या? अबे तू पागल।
लेकिन हिंदुस्तान को ऐसी तीखी नजर से देखने वाले इस शख्स को factbhai बता दे कि आज भी INDIA का इन्फ्लेशन पाकिस्तान से काफी गुना कम है। मगर शायद इसीलिए पाकिस्तान का एक समझदार आजकल काफी चर्चा में चल रहा है, जिसने तो ये तक कह डाला कि चांद और पाकिस्तान में कोई फर्क नहीं है, ना चांद पे बिजली है ना पाकिस्तान में, ना चांद पर गैस है और ना ही पाकिस्तान में।
चांद पानी है? पानी नहीं है। हाँ, तो इधर भी नहीं है। वहाँ पे गैस है? नहीं, गैस इधर भी नहीं है। वहाँ पे बिजली है? नहीं। ये भी देखे लाइट नहीं है इधर भी।
पर इन्होंने मजाक उड़ाते हुए ये भी कहा कि एक दिन सारी दुनिया चांद पर पहुंच जानी है और पाकिस्तान यहीं पर रह जाएगा। इसके बाद ये भाई साहब इतने वायरल हो गए कि इनके यहाँ मीडिया वालों की लाइन ही लग गई।
और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि INDIA में भी बहुत ज्यादा वायरल है अपनी बातों को लेके, Chandrayaan 3 को लेके, मिशन मून को लेके। हैदर भाई हमारे साथ मौजूद हैं।
और इनका दिल छोटा क्यों ना हो, पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी सुपारको ने चांद पर जाने की कोई भी अनाउंसमेंट नहीं कर रखी है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान के साइंस और टेक्नोलॉजी के पूर्व मिनिस्टर फवाद चौधरी ने Chandrayaan 2 के फेलियर पर एक ट्वीट शेयर करते हुए कहा था कि भारत को ऐसे मिशन पर खर्चा नहीं करना चाहिए। इतना ही नहीं, फवाद जी ने हमारे जवान अभिनंदन का भी अपमान किया था। और जब उनके कानों पर यह खबर पड़ी कि हिंदुस्तान चांद पर फिर से जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि चांद पर जाने की क्या जरूरत है, चांद यहाँ भी तो दिखता है।
हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप इतने पापड़ नहीं बेलने की जरूरत, चांद जो है वो नजर आ जाता है।
हक दिया। पर देर आए दुरुस्त आए। आज 4 साल बाद वो खुद हिंदुस्तान को Chandrayaan 3 पर बधाई देते हैं और पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करते हैं कि Chandrayaan 3 की लैंडिंग को पूरे पाकिस्तान में लाइव दिखाया जाए तो बेहतर होगा।
अब ये इनका INDIA के प्रति प्यार है या अपने देश से नाराजगी, ये राज उन्हीं के साथ चला जाएगा।
है पलटू इंसान।
पर इतनी सारी चीजें सामने रखने के बाद भी एक पाकिस्तानी की तरफ से जवाब आया है कि बाघा बॉर्डर पर उनकी लात हिंदुस्तान की
ये दोनों चला जाए।
वाघा बॉर्डर।
ये सरकास्टिकली बोला था, मस्त है ये बंदा
लात से ऊपर उठती है।
हमारी लात जो है वो INDIA के जो लात है ना उससे ऊंची उठती है।
भी।
ठीक।
What?
तो अब कौन ही इन्हें समझाए कि बात अगर ऊंचे उठने की हो ही रही है तो सिर्फ चांद की तरफ देखा जाए और विक्रम वहीं पर है, इसका एहसास हो जाएगा।
हम्म।
वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान में ऐसे भी लोग हैं जो Chandrayaan 3 के चांद पर पहुंचने से काफी खुश हैं और मिठाइयां भी बांट रहे हैं।
सबसे पहले मिठाई खाएं, मुंह
आप
हम्म, आबिद अली है ना भाई, बढ़िया है।
मीठा करें कि हमारा हमसाया जो है ना, हमारा हमसाया चांद पे पहुंच गया है।
जबरदस्त सबसे पहले ठीक हो गया।
तो ये सिर्फ हमारे लिए खुशी नहीं है, ये पूरी दुनिया के लिए है।
मतलब पाकिस्तान में जीत का भी माहौल है और शोक भी मनाया जा रहा है।
हम्म, हम्म।
पर भाई लोग, जैसे हमने 2019 में हार नहीं मानी थी, वैसे ही पाकिस्तान को भी कभी हार न मानकर अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए। ऐसी कोशिश आज चाइना वाले भी कर रहे हैं जो चांद पर तो गए हैं लेकिन साउथ पोल तक नहीं पहुंच पाए। इनफैक्ट 2026 में चाइना वाले भी अपना साउथ पोल का मिशन करने वाले हैं और उसके बाद 2028 में चाइना और रशिया मिलकर साउथ पोल में रिसर्च स्टेशन खोलने वाले हैं।
हम्म।
पर जहां वो अपनी बढ़ाई मार रहे थे, वहीं उन्होंने ये कह दिया कि हिंदुस्तान की साइंटिफिक डिस्कवरी सिर्फ उनकी सीमा तक सीमित नहीं रहेगी।
रिसर्च स्टेशन
लेकिन INDIA को बधाई देते वक्त सिर्फ दो शब्द बोलने वाला चाइना शायद थोड़ा सा जलन महसूस कर रहा होगा। जहां उन्होंने लूनार मिशन के लिए एक हजार सात सौ बावन करोड़ खर्च कर दिए, वहीं INDIA उनके आधे से भी आधे यानी 615 करोड़ में चांद पर पहुंच गया।
आधे से भी आधे बजट।
पर शायद INDIA अपनी साइंटिफिक खोज सबके साथ बांटेगा और प्यार का बंधन बरकरार रखेगा, जैसे कि रशिया के साथ। ये बंधन तो प्यार का बंधन है, इसीलिए कभी प्रेसिडेंट पुतिन मोदी को रशिया का दोस्त बताते हैं तो कभी INDIA की सक्सेसफुल मून लैंडिंग पे तारीफ के पुल
हाँ।
हम्म।
खड़े करते हैं। लेकिन ये सब जो दिखता है वो बिकता है के लिए। इनकी असलियत यह है कि 14 जुलाई 2023 में INDIA का Chandrayaan 3 लॉन्च होते ही इनका माथा घूम गया, क्योंकि अगर ये मिशन पूरा होता तो INDIA चांद पे लैंड करने वाला चौथा देश ही नहीं, चांद के साउथ पोल पर लैंड करने वाला सबसे पहला देश भी बन जाता। तो बस इन्होंने 615 करोड़ में बने Chandrayaan 3 की मून रेस में 1600 करोड़ में बना लूना 25 उतार दिया और इनकी रेस इतनी टक्कर की थी कि दोनों शायद एक दूसरे से कुछ देर के अंतर में ही साउथ पोल पे लैंड करते।
हम्म।
पर अब इसे रशिया की चालाकी का फूटा नसीब कहें या भारत की तकदीर, क्योंकि जैसा सब जानते हैं 20 अगस्त को लूना 25 क्रैश हो गया और Chandrayaan 3 ने रेस जीत ली।
क्रैश हो गया था।
और जीतने वाले का तो हर कोई यार ही होता है, जैसे अमेरिकन पॉलिटिशियन, न्यूज़पेपर या फिर अमेरिकन स्पेस रिसर्च इंस्टीट्यूशन।
आदित्य
आज हर कोई INDIA को बधाइयां दे रहा है और सबका कहना एक ही है, INDIA तुसी ग्रेट हो। पर क्या अमेरिका
ग्रेट हो।
<laughs>
का हमेशा से ऐसा मानना है? नहीं, कुछ सालों पहले INDIA मार्स मिशन पूरा करने वाला चौथा देश बना था। इसके बावजूद अमेरिकी न्यूज़पेपर न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये कार्टून छापा था जिसमें भारतीय किसान जैसे कपड़े पहने एक आदमी अपनी गाय के साथ खड़ा दरवाजा
कार्टून, हाँ। हम्म।
हम्म।
खटखटाता है और दरवाजे के उस पार होता है एलीट स्पेस क्लब,
हम्म।
एलीट स्पेस क्लब।
हम्म।
जिसमें दो लोग सूट बूट में होते हैं। ये कार्टून देखते ही पब्लिक भड़की, न्यूज़पेपर वालों को रेसिस्ट होने और INDIA का मजाक उड़ाने पे ऐसा ट्रोल किया कि न्यूज़पेपर वालों को माफी तक मांगनी पड़ी।
हम्म।
पर ईंट का जवाब पत्थर से दिया टाइम्स ऑफ INDIA ने, जिन्होंने इस कार्टून का अपना वर्जन निकाला था।
लेकिन सिर्फ अमेरिका ही नहीं, इंडिया ने अपने ऊपर 200 साल तक राज करने वालों को भी जवाब दे दिया है, क्योंकि एक तरफ दुनिया इंडिया को बधाइयां देने में बिजी है और दूसरी तरफ इंडिया यूके की आंखों में गड़ रही है।
हाँ।
ब्रिटिश जर्नलिस्ट सोफी कोरकोरन ने एक्स पर कहा कि जिस देश के पास इतना एडवांस स्पेस प्रोग्राम है कि वो चांद के साउथ पोल पे लैंड करे, उसे यूके आर्थिक मदद ना दे और हजारों की तादाद में
ओ भाई साहब
अच्छा।
उनके पोस्ट को लाइक्स मिले। वहीं दूसरी ओर यूके के जीबी न्यूज एंकर ने लाइव टेलीविजन पे इंडिया से उनके चौबीस हजार करोड़ फॉरेन एड वापस करने की बात की, ये कहते हुए कि
जलन,
ओहो।
जिस देश को अपनी गरीब जनता से ज्यादा रॉकेट उड़ाने में दिलचस्पी है उसे हम पैसे क्यों दें। और इनकी बात सुनते ही एक्स पे मौजूद इंडियन फौज ने हैशटैग 45 ट्रिलियन ट्रेंड कर दिया।
अबे
इंडियन पब्लिक का कहना था कि ब्रिटेन ने इंडिया से 45 ट्रिलियन डॉलर्स जितने जो पैसे लूटे हैं उसमें से आप अपने 2.3 बिलियन पाउंड्स भी ले
हाँ।
वाह
रख हाँ।
लो और उसका
सही बात है, चाटा
हाँ।
इंटरेस्ट भी काट लो, बस बाकी के
दिया, बढ़िया,
हाँ।
पैसे इंडिया को लौटा दो। और हाँ, कोहिनूर भी।
बहुत सही
पर यूके की असलियत ये है कि वो इंडिया को आर्थिक मदद नहीं, इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रहा है जिसका प्रॉफिट उसे मिलता है और इसका पैसा गवर्नमेंट
मिलता है,
हम्म।
तक पहुंचता भी नहीं।
It's not aid, Yeah. number one, right? Uh, what they are doing is more of investments. They're getting profits out of whatever monies they are spending in India.
बिल्कुल सही।
Whatever monies they are giving right now, nothing is coming to the government of India.
हालांकि कुछ लोग थे जिन्हें इंडिया की खुशी से खुशी हुई और बधाइयां देने में भारत के दूर के पड़ोसी देश यूएई ने भी कमी नहीं की।
हाँ यूएई से
इन बधाइयों में नेपाल, अफगानिस्तान और जापान जैसे देश भी शामिल थे। वहीं अब दुनिया की हर स्पेस एजेंसी से इसरो को प्यार और बधाइयां आ रही हैं, लेकिन वो पेड़े कब भेजेंगे इसका कोई अता पता नहीं है।
पेड़े का भेजे।
मगर जश्न की शाम तो बाकी है मेरे दोस्त, और अब इसी के साथ अपना बी टाउन भी पीछे नहीं है बेड़ू। शाहरुख ने एक ट्वीट में अपना ही गाना लिख इसरो को बधाई दी, तो दूसरी तरफ सनी देओल ने भी अपने स्टाइल में लिख दिया कि हिंदुस्तान जिंदाबाद है और हमेशा रहेगा।
हम्म। हाँ ये मैंने देखा था।
हाँ
हाँ।
इनफैक्ट अक्षय जो मिशन मंगल में खुद साइंटिस्ट बने थे, उन्होंने भी इसरो के लिए लिखा कि उनकी वजह से आज पूरा देश गर्व महसूस कर रहा है। लेकिन क्या लगता है chandrayaan 3 के सक्सेस पर बनी बायोपिक में अक्की नजर आएंगे? कमेंट करके जरूर बताना। और अपनी इस जीत के जश्न में इंडिया वालों ने कोई कमी नहीं छोड़ी।
मुझे लगता है
कहीं मिठाइयां बटी तो कहीं लोग रास्ते पर तिरंगा लहरा कर नाचे, कहीं तालियों का, कहीं पटाखों का, तो कहीं नगाड़ों का शोर मचा, तो कहीं भारत माता की जय का शोर
हम्म।
भारत माता की जय।
गूंजता चला गया। आपने अपने देश भारत की इस जीत को कैसे मनाया, ये आप factbhai को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। chandrayaan 3 ने जो इतिहास रचा है उसके लिए वीडियो को लाइक करना मत भूलना। वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर।
वीडियो पसंद तो बिल्कुल आई, लेकिन वो मेरे को वो चीज समझ नहीं आई, वो जो यूके के जो ज्यादा हवाबाज हो रहे थे वो
यूजलेस वाली वो है, यूके ने कभी कोई मिशन किया नहीं है, पहले दिखाया था ना कभी कुछ भी।
किया कुछ नहीं है। और ऊपर से भैया जो तुम पैसा जो दे रहे हो ना, तुम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तुम वो पैसा वो प्रॉफिट खाओगे।
हाँ। हाँ कर लो हाँ।
ये मुझे लगता है कि तो मीडिया भी अनपढ़ी है भाई साहब, मतलब गजब।
है ही वो तो। है ही।
और इंडिया वाले ने सही धोया इनको एक्स पे, वो जो बोला ना कि इतना पैसा तुम जो खा के गए हो इंडिया से,
बीबीसी को यही फंड करता है ना, याद कर वो जो डॉक्यूमेंट्री निकाली थी वो भी इन्हें मतलब कुछ है।
हाँ डॉक्यूमेंट्री भी निकालती है। ये जलन इतनी ये दिखाते ही है बस इनको ये है कि INDIA को आज़ादी हमसे कैसे मिल गई।
हाँ।
अबे तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम ज्यादा हवाबाजी मत करो, नहीं तो, तो पता लगा तुम्हें कर्जा हमसे लेने पड़ जाए एक दिन।
हाँ मेन उसी वजह हाँ। और खुद की उसमें हमने देखा था खुद की लगी पड़ी है आज के टाइम पे, अच्छी सिचुएशन नहीं है यूके की।
बहुत जलते हैं ये, सच में बहुत जलते हैं बहुत लोग, उनके मीडिया खासकर बहुत जलती है INDIA से, ये चीज देखी है हमने।
हाँ हाँ।
भाई आपका इस बारे में क्या पॉइंट है बताना।
पर कोई नहीं, चलो जब हाथी निकलता है तो कहते हैं ना, जिस गली से हाथी निकलता है कुत्ते भौंकते रहते हैं और हाथी को फर्क नहीं पड़ता।
हम्म, अरे वो देखना, वो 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 भाई मस्त है जिसने कंपेयर करा चांद को और उसको
और जिसने वो करा था ना, जो कह रहा था हमारी टांग अ, उससे उठ, ऊंची उठती है, उसने उसकी आप पूरी नहीं, उसकी आधी क्लिप थी, उसकी आप पूरी क्लिप देखना, उसने बहुत सरकास्टिकली बोली थी ये चीज।
सरकास्टिक वे में। हाँ, उसने तो ये भी कहा था कि मेरे लिए तो चांद है कि जिस दिन मैं यूरोप की किसी कंट्री में चला जाऊँ ना यहाँ से निकल के,
हाँ, जिस दिन मैं पाकिस्तान के मतलब मुझे कहीं का वीजा में, हाँ, तो मेरे लिए वही चांद है, मैं यहाँ से यहाँ तक भी चला जाऊँ ना, वही चांद है।
वो सिटीजनशिप या वीजा मिल जाता है। और पाकिस्तान के इंटरव्यूज आप देखना, अब मुझे लगता है कि कुछ कुछ लोग तो समझदार वाली बातें कर जाते हैं, कुछ कुछ तो गजब ही कर जाते हैं।
हाँ, बहुत फनी। हाँ हाँ।
वो भाई मस्त था, चांद पे पानी है, पाकिस्तान में भी नहीं है।
पर मैंने एक चीज देखी है, जितने भी ऐसे हुए हैं ना, जैसे अ, वो था, अरे मैं नाम भूल गई, ओ भाई मारो मुझे, आ, हाँ, वो बंदा कितना फेमस हो गया, ठीक है।
हाँ, मीम जो था फेमस हो गया, ये चांद वाला भी भाई फेमस हो गया।
चांद ये इसके मीम्स यार, एक वो नहीं आ रहा, एक वो जो था भाईजान आपने देखा है इंटरनेट पे तो कुछ भी दिखाते हैं, पाकिस्तान में हैकर भी है, तो क्या कह रहा, हाँ वीएफएक्स से दिखा दिया होगा।
<laughs> वो कह रहा कि एडिटिंग से दिखाया है तो भाई पाकिस्तान वाले कह कुछ भी सकते हैं भैया, कोई कुछ नहीं बोलेगा।
हाँ
<laughs> मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ। वंस अगेन कांग्रेचुलेशंस टू हम सब भारतीयों को कि हमने chandrayaan 3 मिशन में मतलब कि जो हम लोग क्या है, हमारा तो वही वैसे था, प्रार्थना करी हमने वैसे सब
हाँ, जलने वाले जलते रहेंगे। किसने, हाँ, लेकिन एक मुझे बहुत अच्छा लगा जो कार्टून बनाया था ना, कहते हैं ना आप अपने काम से जवाब दो, और INDIA ने अपने काम से जवाब दिया है, मुंह बंद करे हैं।
काम से जवाब दिया। मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।